ये सब रुचिकर है। मैंने पहले कभी भी Computer नहीं चलाया है। क्या तुम मुझे बता सकती हो कि Computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है?
अवश्य चाचा, मैं सब कुछ समझा दूँगी। सबसे पहले मैं आपको Computer के विभिन्न अंगों से परिचित कराती हूँ। यह मॉनिटर है। यह टेलीविज़न की तरह है और इसकी स्क्रीन पर आउटपुट देखा जाता है। यह सिस्टम बॉक्स है, इसमें सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट अर्थात सीपीयू होता है। यह सीपीयू ही Computer का मुख्य दिमाग होता है। यह कीबोर्ड और माउस हैं। यह दोनों इनपुट डिवाइस हैं, जिसके द्वारा Computer में डाटा भरा जाता है। Computer को जोड़ने के लिए सबसे पहले उसे मेज पर रखिए। तब सिस्टम बॉक्स के बगल में मॉनिटर रखिए। सिस्टम बॉक्स के पीछे का भाग देखिए, इसमें विभिन्न डिवाइसें जोड़ने के लिए खांचे बने हैं, जिन्हें पोर्ट कहते हैं। अब इस तरह से मॉनिटर सिस्टम से जोड़ा जाता है। सिस्टम बॉक्स वीडियो पोर्ट को वीजीए पोर्ट कहते हैं। इससे मॉनिटर को जोड़ने वाले तार को वीजीए केबल कहते हैं। वीजीए केबल के एक सिरे को सिस्टम के वीजीए पोर्ट से तथा दूसरे को मॉनिटर से जोड़ा जाता है। कीबोर्ड दो प्रकार के कनेक्टर वाले होते हैं, पीएस टू कनेक्टर अथवा यूएसबी कनेक्टर। कीबोर्ड को कनेक्ट करने के लिए उसके कनेक्टर को सिस्टम के उपयुक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है। माउस तीन प्रकार के कनेक्टर वाले होते हैं, PS two connector, USB connector अथवा सीरियल कनेक्टर। माउस को कनेक्ट करने के लिए उसके कनेक्टर को सिस्टम के उपयुक्त पोर्ट में जोड़ा जाता है। उसी तरह यदि आप प्रिंटर को जोड़ना चाहते हैं तो उसके कनेक्टर जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है, समानांतर पोर्ट अथवा यूएसबी पोर्ट को सिस्टम के उपयुक्त पोर्ट में जोड़ दें।
अब हम Computer को बिजली के मेन बोर्ड से कैसे जोड़ सकते हैं?
Computer दो बिजली सप्लाई के तारों के साथ आता है। एक बिजली सप्लाई तार को सिस्टम यूनिट के बिजली सप्लाई प्लग में तथा दूसरे तार को मॉनिटर के पोर्ट से प्लग करें। उसके बाद दोनों तारों को बिजली के पोर्ट से या यूपीएस से जोड़ें।
क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि Computer को कैसे जोड़ते हैं?
बिल्कुल, Computer चालू करने के लिए निम्न कार्यवाहियों का अनुसरण करें। पहले सिस्टम यूनिट व मॉनिटर दोनों की बिजली सप्लाई चालू करें। तब सिस्टम यूनिट का पावर बटन दबाकर उसे चालू करें व मॉनिटर का पावर बटन दबाकर उसे चालू करें। अब कुछ क्षण इंतजार करें और देखें कि मॉनिटर पर डिस्प्ले आने लगा है। इसे बूट स्क्रीन कहते हैं। धीरे-धीरे सभी सॉफ्टवेयर लोड हो जाएं तो Computer प्रयोग के लिए तैयार है।
धन्यवाद गीता। पहली बार न केवल Computer को देखा है, बल्कि उसे चालू करना भी सीखा है।
हाँ, Computer के विषय में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी। अब क्या आप हमें मोबाइल फोन व टैबलेट के बारे में भी बता देंगी?
बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊँगी कि मोबाइल फ़ोन व टैबलेट कैसे चलाते हैं।
हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाहता हूँ।
हम्म, पहले हम मोबाइल फ़ोन व टैबलेट के विभिन्न अंगों, कार्यों व उपयोगों के बारे में जानते हैं।